हेलो दोस्तों, मैं Vasudev Dubey आज आपको पढ़ाऊंगा Refractive Index। साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बहुत ही सिंपल टॉपिक है। जो चीज़ इंसानों के द्वारा या तो थ्योरीज या प्रैक्टिकल बनाई गई हैं वो बहुत ही सिंपलिस्टिक वे है। इसको अपन दिमाग से सोच सोच के कठिन ना बनाएं। चलिए आज का टॉपिक है Refractive Index। Refractive Index को मैं बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगा। कल्पना करें एक आप खाली रास्ते में चल रहे हैं और दूसरी जगह आप पहुंचे जहां पर है भीड़, या कहें अपन सब्जी मंडी में पहुंच गए, तो आपको सरलता कहाँ होगी, आसानी से कहाँ चल सकेंगे? भाई स्वाभाविक है आप खाली स्थान पर अच्छे से चल सकेंगे। भीड़ में आपको दिक्कत जाएगी, क्यों? क्योंकि वो है डेंस स्थान, वो घनी बस्ती है, वहाँ पर अपन को दिक्कत जाएगी चलने में। तो दो चीज़ हो गई अपनी, एक तो हो गई रेयरर मीडियम यानी जहाँ पर अपन बहुत खुला खुला स्पेस है, और दूसरा है डेंस जगह, डेंस मीडियम जहाँ पर घनी बस्ती। तो डेंस और रेयर के, रेयरर के बीच में ही, इन दोनों के बीच में ही Refractive Index टिका हुआ है। चलिए अपन शुरू करते हैं रेयर और डेंसर। रेयर अगर बात की जाए, रेयर में और दूसरा है डेंसर। अब देखिए अगर अपन Refractive Index में मैं नहीं रहूँगा, इधर पे लाइट रहेगी, लाइट को अपन अज्यूम करके ही रेयर और डेंसर के बीच में अपन, अ, बात करेंगे। रेयर में अगर रेयरर में मतलब खाली स्थान में जहाँ अपन खाली जगह चल रहे थे वहाँ अगर लाइट चलेगी तो उसकी स्पीड क्या होगी, फास्ट होगी, क्योंकि वो डेंस नहीं है। और डेंस में स्पीड क्या रहेगी लाइट की, स्लो रहेगी, क्योंकि वो क्या है, घनी बस्ती है, उसकी क्या है, डेंस है। रेयर और डेंसर, अपन को ये चीज़ समझ में आ गई रेयर क्या होता है और डेंसर क्या होता है। अब आ जाते हैं एक उदाहरण के तौर पे, मैं एक उदाहरण दूंगा आपको, उसमें आप समझ में आएंगे लाइट कैसे ट्रेवल करती है रेयर और डेंसर में। ये अपना एयर, ये हवा है, इतना पार्ट मैंने हवा को दिया, इतना पार्ट पानी को है। ये एग्जाम्पल है एक, मीडियम कुछ भी हो सकता है, पानी हो सकता है, कांच हो सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल में अपन ग्लास और पानी और हवा को लेके चल रहे हैं। ओके, अब मान के चलिए कि लाइट यहाँ से चली, जब लाइट यहाँ से चलती है तो ये हल्की सी बेंड कर जाती है। अभी बेंड ना समझे बेंड क्या है, मैं बाद में समझाऊंगा बेंड क्यों होती है लाइट। अब ये लाइट यहाँ से चली और उसने डिस्टेंस यहाँ ट्रेवल कर ली। सबसे पहली बात, जब पानी में चली गई उसकी स्पीड स्लो होगी तेज होगी, स्लो होगी, तो मान के चलो उसकी स्पीड है we to. Okay, अगर स्पीड एयर में चल रही है उसकी स्पीड स्लो होगी तेज होगी, तेज, तो उसको मान लेते हैं we one. हमें स्पीड तो देख ली है यहाँ पर, अब हम बात करते हैं कि घना कौन था इसमें, घना था अपना पानी। पानी को हम बोलेंगे, या फिर इसको हम साइंटिफिक लैंग्वेज में बोलते हैं घनी चीज़ को Refractive Index। Refractive Index, Refractive Index को एक और चीज़ बोलते हैं ऑप्टिकल Optical dense, D E N S E, optical dense, optical dense refractive index R I, या फिर म्यू से भी डिनोट किया जाता है शॉर्ट फॉर्म में। तो हम बोलते हैं कि इसकी जो डेंसिटी है या Refractive Index है वो है म्यू वन, और इसकी जो डेंसिटी है पानी की वो है म्यू टू। अब mu one, V one, mu two, V two, ये चीज़ हो गई। अब एज अ अपन Physics में बात कर रहे हैं साइंस, तो साइंटिफिक लैंग्वेज में अपन मैथमेटिकल अब कॉम्बिनेशन करेंगे। कैसा? अब Refractive Index ऑफ एयर, हवा का कितना था? म्यू वन था। तो जब म्यू वन में क्या था, we one speed थी, तो अपन ये बोलेंगे mu one is inversely proportional to V, V one. क्यों? क्योंकि अगर स्पीड बढ़ेगी तो कहाँ बढ़ेगी? जहाँ पर Refractive Index कम होगा। और अगर स्पीड घटेगी तो mu two, mu, mu one क्या होगा? बढ़ेगा। एग्जैक्टली। तो हमें एयर में कंडीशन में क्या है, mu one is inversely proportional to V one, और वाटर के कंडीशन में भी सेम है म्यू टू we to. चलो अपन इसको डिवाइडेड करते हैं, इसको अपन ने वन लिया, इसको टू लिया, one divided by two, mu one by mu two और V two by one V one आया। क्लियर है क्यों आया? अपन इसको और देखें, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं ऐसा, ये लिख देते हैं अपन mu of one with related to two, मतलब म्यू वन का जो Refractive Index है कंपैरिजन ऑफ टू में, कंपैरिजन ऑफ टू में कितना है, जस्ट ऑपोजिट ऑफ स्पीड।